अंबेडकरनगर के अकबरपुर नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत कदना पुर का मामला है, जहां 28 नवंबर 2022 को 38 वर्षीय बृजेश की एक्सीडेंट में दर्दनाक मौत हो गई और उसी दिन अगर अकबरपुर नगर पालिका द्वारा अमरौला शमशान घाट के समीप स्थित भगवान शिवजी की विशाल मूर्ति का अनावरण किया जाना सुनिश्चित किया गया था। टेंट के बीच लाइटिंग, गुब्बारे, फूल सजावट भी की गई। बिना डीजे का नेताजी का कार्यक्रम भी फीका होता, इसलिए साथ साथ डीजे जलपान की भी व्यवस्था की गई थी। यही भारतीय संस्कृति की ताकत भी है। एक तरफ आग में जल रही चिता से तड़ तड़ आहट की आवाज आ रही थी तो दूसरी तरफ आतिशबाजी और शंखनाद हो रहे थे। इस दृश्य को जिन लोगों ने देखा, उनकी आत्मा ने झकझोर कर उनकी आत्मा को झकझोर कर रख दिया। इसमें एक तरफ दुख, वियोग करती पत्नी की चित्कार और बच्चों की चीख का दृश्य है और उसी जगह खुशियों के दीप जलाए जा रहे हैं, बम फूट रहे हैं, डीजे पे लोग थिरक रहे हैं, मगर अनावरण में शामिल हुए नेताजी की संवेदना मर चुकी थी और आंखों का पानी सूख चुका था। पूरे शहर में यह खबर आग की तरफ फैल गई कि उस परिवार की संवेदना में अगर अनावरण दो घंटे रुक दिए जाते तो नेताजी की राजनीति और भी चमक जाती, मगर वोट की भूख ने सब कुछ खत्म कर दिया और सनातनी होने की बात करते हैं। शाम एक तरफ चिता जल रही थी, वहीं दूसरी तरफ शंखनाद और खुशियां मनाई जा रही थी। शमशान घाट की आतिशबाजी की गूंज से थरा गया सारा दृश्य भगवान भोलेनाथ देख रहे थे।
नमस्कार, मैं गणेश मौर्य, आप देख रहे हैं न्यूज़ नाइन नेटवर्क। 28 नवंबर को भगवान शिव की प्रतिमा का यहाँ अनावरण करना निश्चित किया गया था अकबरपुर पालिका अध्यक्ष द्वारा। ये शमशान घाट परिसर है, लेकिन उसी बीच जिस समय शंखनाद हो रहे थे, ढोल नगाड़े बज रहे थे, आतिशबाजी हो रही थी, दीप जलाए जा रहे थे, बगल में चिता जल रही थी, डीजे पे लोग थिरक रहे थे, लेकिन भाजपा के जो संस्कारी लोग हैं, जो अपने आप को सनातनी कहते हैं, उनकी संवेदना पूरी तरह मर चुकी थी। उन्होंने ये नहीं समझा कि इसी अकबरपुर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत एक ट्रेजेडी हुई है, वहाँ चिता जल रही थी, परिवार चीख रहा था, पत्नी की चित्कार की आवाज़ इनके कानों तक नहीं सुनाई दी, लेकिन आ, आ, जो आतिशबाजी और ढोल नगाड़े पे सब एकदम मस्त हो गए थे और नाच रहे थे, थिरक रहे थे, शंखनाद हो रहे थे। ये अकबरपुर नगर पालिका अध्यक्ष द्वारा यहाँ पे उद्घाटन किया गया, लेकिन उस परिवार पे जहाँ पे पीछे चिता जल रही थी, दो घंटे का भी इन्होंने समय को पीछे नहीं किया। दो घंटे बाद अगर कर दिए होते कम तो हो सके नेताजी की उस दिन छवि और अच्छी हो जाती, लेकिन नेताजी ने अपने वोट की चाहत में, वोट की भूख ने नेताजी को ऐसा मारा कि वहां चिता जल रही थी, चिता से तड़तड़ाहट की आवाज़ निकल रही थी और दूसरी तरफ इनकी आतिशबाजी की आवाज़ निकल रही थी। ये अकबरपुर नगर पालिका का उस दिन का कारनामा था, जिसमें कई लोगों ने इसका विरोध किया। उसमें भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे नेता ने भी विरोध किया कि ये जो कुछ हो रहा है ये समाज के लिए शर्मसार का विषय है और चुनाव भी नज़दीक है, लेकिन नेताजी किसी की बात नहीं सुने। काफ़ी वो मृतक परिवार के जब लोग आए कहें कि डीजे को बंद कर दीजिए, तब कुछ देर बाद डीजे बंद किया गया, लेकिन फिर डीजे चालू हो गया। डीजे की धुन में इतना मस्त थे लोग कि बिना डीजे का नेताजी का कोई कार्यक्रम होना असंभव है, क्योंकि डीजे में नाचेंगे, भक्ति भावना वही दिखाएंगे। ये भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा का अपन दो दिन बाद भी कर दिए होते या तो एक दिन बाद या दो घंटे बाद किए होते तो जनता में एक अच्छा मैसेज जाता। लेकिन नेताजी केवल वोट चाहिए, केवल वोट चाहिए, वोट में कितने अच्छे काम हो जाए, लेकिन ये नहीं सोचा कि अच्छे काम करने के चक्कर में उनकी जितनी छीछा लेदर हुई नेताजी की। अकबरपुर नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत ये कदनापुर है, जहां इस समय इस परिवार के बीच में आया हूं। 28 तारीख को बृजेश की एक्सीडेंटल में मौत हो जाती है। बृजेश अपने साथ तीन बच्चों को भी छोड़ के जाते हैं। एक बाप के ऊपर आज क्या बीत रही है, क्योंकि बेटे का जो सहारा हो, बाप का जो सहारा होता है वो बेटा होता है। लाठी होती है, बुढ़ापे की लाठी होती है, लाठी टूट चुकी। बाप पिता से पूछेंगे, लेकिन 28 तारीख का जो दृश्य दिखा, एक तरफ शमशान में चिता जल रही थी, दूसरी तरफ आतिशबाजी हो रही थी, नेताओं का भरमार लगा हुआ था। वहाँ पे नगर पालिका अध्यक्ष का एक कार्यक्रम सुनिश्चित किया गया था। चिता की आग ठंडी होने का उन्होंने वक्त भी नहीं दिया। इधर अनावरण और डीजे बज रहे थे और आतिशबाजी हो रही थी। ये जब इस तरह की वीडियो जब समाज में वायरल होती है तो समाज के लोग में क्या असर होता है कि और नेताजी ने थोड़ी भी संवेदना नहीं दिखाई, ना तो आंखों, लोग कह रहे थे कि उनकी आंखों का आंसू पूरी तरह सूख चुका था, इस परिवार की तरफ थोड़ी भी संवेदना नहीं थी। वोट की चाहत में नेताजी इतने मदमस्त हो चुके थे कि इस परिवार को एक बार भी झांकने तक नहीं आए। आज उसी पीड़ित परिवार के सबसे पहले मैं पिता से ही पूछूंगा कि जो बच्चे के जाने के गम में, क्योंकि एक बाप कहता है कि हमारी अर्थी उठ जाए मेरे बच्चे के सामने, लेकिन मेरा बेटा जीवित रहे, लेकिन आज बेटा चला गया और बाप जिंदा है। बेटा के किस तरह कैसे दीदी कैसे एक्सीडेंट हुआ था?
वो जा रहा था अपने औरत को हाँ नहीं जात रहे साहब वहीं और साइड पे एकदम बाएं साइड पे सड़क पे हुआ था। और बाहर से पिकअप आ रहा इधर से जा रहा था। हाँ।
कोई आया आपसे मिलने के लिए?
कोई नहीं आया सर।
आप उनकी बहन हैं, इनकी बहन है, भतीजा
भतीजा है हमार भतीजा है बड़े पापा हाथ हैं माझिले तीन जनी तीन जनी हैं दो बहन रे
तीन बच्चों को छोड़ के चले गए,
तीन बच्चा छोड़ के चला गया।
किसी ने कोई मदद तक नहीं की परिवार।
कौन मदद के साहब क्यों ना मदद की है? क्यों ऑफिसर ना मदद की है?
आप उनके चाचा जी हैं। बृजेश के जाने के बाद किस तरह परिवार है और जिस तरह की चीज़ें हुई उस पर क्या परिवार का क्या है, परिवार के लोगों का किस तरह अब देखना है कि परिवार किस तरह चलेगा।
दिए थे चार पाँच हज़ार रुपया लेके जो है फैजाबाद गए दोनों बच्चन के दवाई आने खातिर अब कैसे कैसे भगवान उनके पार करिए।
कमाने वाला वही था।
कमाने वाला वही था।
कमाने वाला चार पाँच हज़ार रुपया हर तीसरे चौथे महीने।
माँ बाप से भी अलगे अपन कैसो मजूरी धतूरी कई के कमाई जी आवत रहा। अब बच्चन का कैसे कैसे दवाई और दवाइये आने खातिर जात रहन, बच्चन के ससुराल आने जात रहन। अब भगवान ना चाहें अब का बताई भैया, बहुत जान लगे दुखी ऐसा हो गए उनके कारण।
ये आप लोगों ने, आपके गांव के लोगों ने कुछ इस तरह की चीज़ों का विरोध किया, क्योंकि जिस दिन वहाँ अनावरण था भगवान शिव की प्रतिमा का, एक तरफ चिता जल रही थी, दूसरी तरफ जी
बहुत गोला बारूद दागिन साहब, बहुत गोला बारूद दागिन।
हाँ साहब, आप साहब
तो गाँव का आदमी एक ठो जाए के बाजा रुकवाए ना तो बजौते रह जात रहे।
और पूरा पौहत साहब दबाई के पूरा पौहत हमारा आरे बगल के गांव जो हैं सब एकदम आरे बगल के गांव पूरा गांव एकदम दबाई गई और सब जुट के यहाँ से तहसील तक और पहिया डॉक्टरी तक और सकते साहब सब पूरा गांव बहुत मदद की, बहुत जान लग मेला लगा रहा साहब।
जबकि ने नेता सबके साथ है।
मगर अब का करें हमरे सबन कुछ कह सके थे साहब, वहाँ अपन गोला बारूद लगते रहा, कुल गुब्बारा सुब्बारा सब कुछ टंगा था। अब हम लोग का कहे साहब, अपने में खुद परेशान है अब क्यों।
जबकि बच्चा ना साहब मतलब वहाँ तक अइबे ना किन, वहीं से अपन मतलब गोला बारूद दाग के।
परिवार से मिले भी नहीं।
नहीं नहीं साहब नहीं ना मिले क्यों जनी ना मिले क्यों।
क्यों नहीं साहब भाई।
ये वही जनता है जिन्होंने 2017 में वोट देकर नेताजी को चुनकर कुर्सी पे बैठाया था, लेकिन नेताजी पाँच साल में भूल गए कि फिर पाँच साल बाद वोट मांगने का समय आएगा तो क्या है। लेकिन इस पीड़ित परिवार की तरफ एक बार भी नेताजी ने झांक के नहीं देखा कि आज इस पीड़ित परिवार पे, क्योंकि पूरा गांव गम में डूबा हुआ है। इसी पे कह रहे हैं कि आतिशबाजी हो रही थी, डीजे बज रहे थे, शंखनाद हो रहा था, लेकिन नेताजी थोड़ा भी उस परिवार की तरफ ये भी नहीं कहें कि हाँ ये सब सारे कार्यक्रम को रोक दिया जाए, क्योंकि हमारे ही ग्राम सभा, हमारे ही वार्ड की आज इस तरह की ट्रेजेडी हुई है। इनकी पत्नी कहाँ है?
आज तलक साहब ना आए कि मतलब वहाँ तो खुशी मनावत रहे, लाश जलत रहे, लेकिन आज तलक भी नहीं आए द्वारे घर पे।
घर पर भी नहीं आए।
हम्म।
मैं उनका छोटा भाई हूँ सर। मैं अपने भाई को देखने के बाद मैं तुरंत बेहोश हो गया था।
उसके बाद वहाँ पर जब पहुँचे मैं टाली पर से गिर गया, कुछ मेरे गांठ में चोट भी लग गई थी। उसके बाद मैंने देखा वहाँ पर शिव जी की बड़ी मूर्ति लगी और वहाँ पर डीजे बज रहे थे सब। सब लोग खुशियाँ मना रहे थे, लेकिन हमारे भाई की चिता इधर जल रही थी, वो वो लोग एकदम वो लोग एकदम डीजे बजा रहे थे।
आज आपके भैया ने तीन तीन बच्चों को छोड़ के वो चले गए, फिर कैसे जो भाभी हैं इनका फिर कैसे गुजर बसर किस तरह?
सर मेरे भैया ही मुझको पाल रखे थे, वो नहीं होते तो मैं बचपन में ही चल बसता, लेकिन वो मुझको पाले थे, मैं इनके बच्चों को देखूँगा।
आज उनकी पत्नी से, बृजेश की पत्नी से हम बात करेंगे कि बृजेश की पत्नी से करेंगे। बृजेश जाने से पहले कुछ बोले थे, जैसे ये हुआ कि वो जा रहे थे, किस कारण कहीं बाहर निकले हुए थे?
नहीं, जा रहे थे हमको लेने, मायके में थे, लेने जा रहे थे। तो दवा लेने के लिए जा रहे थे कि लेकर आएँ, फिर दवा लेने जाएँ। तो उस रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो गया। उधर हम रास्ते से मायके से सवारी से आ रहे थे, फिर उनको वहाँ पर पड़ा हुआ देखे तो फिर लेकर हॉस्पिटल में गए। तो जाते जाते अंदर भी गए तो वहाँ दम निकल गया उनका। इसके बाद फिर घर वाले वहाँ पहुँचे सब।
जी, कितने छोटे छोटे बच्चे हैं?
एक पाँच साल का है, एक लड़की तीन साल का, एक डेढ़ साल का एक बच्चा।
तीनों बच्चों की परवरिश अब आप ही को देखनी है।
अब क्या करेंगे, देखना ही पड़ेगा, कैसे देख पाएँगे।
किसी ने कोई मदद तक नहीं किया आपका?
नहीं भैया, क्यों ना करे कुछ।
क्योंकि एक चीज़ जो सामने आ रही है कि आपके गांव के लोगों ने फ़ोन करके मुझे बुलाया है कि कल जिस तरह वहाँ परसों की जो 28 तारीख को जो दृश्य था, वहाँ पे एक तरफ चिता जल रही है, चिता की तड़तड़ाहट की आवाज़ हो रही है, दूसरी तरफ डीजे बज रहे थे। तो वही नेता को आप लोगों ने चुनकर बैठाया, आज इस तरह की संवेदनहीनता पूरी हो गई।
देखे तक के ना इन भैया की मतलब का भय बा का ना भय बा।
आप माँ हैं बृजेश की, आज जवान बेटा चला गया, अब जवान बेटे
क्या किया जाए साहब, कलेजा फट रहा है, आग दाग रही है। और का बतावें साहब, कुछ नहीं आवत बा। कुल भुलाई के बुद्धि खप होई गए भैया, बुद्धि खप कई दिहन, कौनो विधा से रह ना जात बा। रात दिन कलज कलज बाटी, रात दिन बराबर है साहब। अभी बच्चन के पार कैसे होए, भले सबके बुढ़ापा कैसे पार होए, वही बच्चा का सहारा किए रही।
साहब का करी, आप लोग कुछ मदद करें हमार तो कैसो कैसो बीतबे करी। ये बच्चन के बहुत खड़ी उम्र है साहब। ये नहीं लोग को कोनो अइसन कह दें कि जो साहब चाहे जैसे चाहे नांग उघार रहब तो वैसे राखब, खाब तो उन्हें खियाइब नहीं उन्हों वैसे रही हमरे साथे। लेकिन ये बच्चन का हम बहाइब ना साहब, ये हमार औलाद हैं, हमार खून है, हमार बहुत सबसे प्यारा बच्चा रहन, सबसे ज़्यादा सहारा उनके हम किए रहे। हमारे चार बच्चे रहन, तीनों को से जितना तीनों किए रहे उतना उनका अकेले सहारा किए रहे, उतना हमार सहारा वह करत रहन। का करी साहब, आज सहारा छोड़ लिहन भगवान ये बुढ़ापा पे, ये कैसे बुढ़ापा पार होए भैया। आप बताओ, आप के माई लाल होई। अरे भैया, आह अरे भैया करेजवा फाटा करत बा, कुछ ना बोलिया नहीं करत बा भैया।
आज पूरे गांव के आंखों में जिस तरह यहाँ गांव के लोग इकट्ठा हुए हैं, गांव के आंखों में पूरी तरह आंसू छलक रहे हैं, वो दर्द के आंसू छलक रहे हैं कि बृजेश का एक्सीडेंट हुआ, परिवार कहाँ जाएगा। बूढ़े जो पिता हैं, जो बूढ़े पिता हैं, उनकी एक समझ लीजिए बेटा चला गया, उनकी जो बुढ़ापे का।